इस चैनल पर आप सभी दर्सकों का हार्दिक अभिनंदन है आप सभी से साधर प्रार्थना है कि वीडियो के नीचे लाल रंग से सबस्क्राइब लिखे को टच कर सबस्क्राइब कर दें उसके बाद घंटी को टच कर नोठिफिकेशन अल कर लें ताकि नए वीडियो आपको स सबसे पहले मिले और यदि वीडियो आप सबों को अच्छा लगे तो बाएं साइड अंगुठे के निशान को टच कर लाइक कर दें धन्यबाद दोस्तों नमस्कार मैं बालापीर इलेक्ट्रोंडिक यूट्यूब चैनल पर आप सभी दर्सकों का हार्दिक बिनंदन करता ह दोस्तों हमारे पास एक कमेंट जायए कि हम ए भी कोड कैसे लगाएं दिखाएए और इचदी कोड कैसे ंवी से लकिकोतुर सब्सक्oyao यहां यहां यही कोड़ एम में लगाएंगी और दूसरा छोड टी वी में लगाने के लिए टीवी को कि घुम παर देता है यह कमपने का एलेविपल को हम दिछाथं यहां टीवी को चलाता है पावर देता है और यहां पर आता है देखिए यह भी इन यहां यह भी इन लिखा हुआ है तो इसमें पीला में वीडियो सिंगनल जाता है चलिए साफ करके आपको दिखाते हैं यह जो पीला कोड़ है इसमें वीडियो सिंगनल आता है और यह उजला और लाल में अडियो सिंगनल आता है आवाज देता है इस ये दोनों से left और right का आवाज आता है जैसे इसमें केबल खोसेंगे पीला में पीला खोसेंगे तो यहां और यह दखिये यह भी code आता है पीला लाल उजला तो पीला में पीला खोसेंगे तो वीडियो आएगा और लाल और उजला से आवाज आता है तो यहाँ LED कोई भी LED TV में left और right दो किसिम का code लगता है तो दोनों side का speaker बज़ेगा अगर एक code आप लगाते हैं तो केवल एक speaker ही आपका बज़ेगा और दोनों code लगाईएगा तो दोनों side का speaker बज़ेगा तो यह देखिए यह घेरा लगाके indicate की हुए है कि यह यह भी in है और यह output point है तो यहाँ से आवाज out होता है यह home theater में connection इसका होता है और दोस्तों इसमें HD code लगता है HD in HD code लगागा तो HD box भी आपको लगाना परेगा तभी आप HD quality देख पाईएगा तो अभी हम TV इसमें केवल यह भी code लगाते है यह देखिए पीला में पीला उजला में उजला और लाल में लाल दोस्तों किसी किसी TV में यह भी 2 किसम एभी 1 और यह भी 2 दू जगा होता है तो यह भी 1 और यह भी 2 तो जैसे जो code में लगाईएगा आफ यह भी 1 में लगाईएगा तो TV के remote से इभी 1 सेटिंग करना परेगा और यह भी 2 में लगाईएगा तो TV के remote से 2 सेट करना परेगा तो यह भी हम यह यह LG में केवल ऐसा ही आता है लोकल TV में चाह blijना और किसी TV में दो किसम का रहता है अहर्ट TV का अपना अलग अलग function है तो हम केवल यह भी in में ही ऐसा डाल पाएंगे तो यह भी in में हम यह लगा भी है अब इसको गुहाते हैं अब देखिए यह DTH है इसमें भी तीन कलर का code रहता है यह देखे पीला, लाल, उजला तो पीला को पीला में लगाएंगे तो यह देखिए यह साथ लिखे हुए है यह वीडियो का code है यह जो पीला है वीडियो का code है और left और right यह audio का code है इससे आवाज आपको आएगा तो हम यहाँ लगाते हैं वीडियो और लाल में लाल पीला में पीला अब आपको इसको चला कर दिखाते हैं तो चलिए हम इसमें लाइन देते हैं और चला कर दिखाते हैं कि दिए सप्लाइव दिया है कि यहाँ आण टीना का तार कसा था है एले इन इन में और इसमें नहीं किसाएगा इसमें कुंप लिए है टो एक जो है और डिटाश सुरूब है । गाने का तो सिस्टम आप समझ गया आप को डीटी एचडी कोड लगाने का आपको सिस्टम बठाते हैं तो सब सबसकर करते हैं और एचटी कोड लगा कर दिए ये रहा मेरा एचडी बॉक्स और यह देखिए यहां HD code लगता है, HD code यहां लगेगा और इसमें memory लगता है, और यह देखिए यह भी का यह code है, इन पिन का हर box में ऐसा ही रहता है, तो अब हम HD code लगाते हैं, यह रहा इसका HD code यह देखिए, और इसको हम निकालते हैं, और इसको हम इसमें लगाते हैं, यह देखिए HD code हमने लगा दिया, अब हम TV में HD code लगाएंगे, यह TV में HD code यहां लगेगा, तो हम यह भी पिन पहले निकाल दते हैं, और निकाल किसको हटा दते हैं, और HD code हम यहां खुश दते हैं, अब खुशा गिया, अब हम इसमें अंटीना का तार्क अस दते हैं, और उसके बाद TV और DTH दोनों को इस टार्ट करके आपको फिगर दि चलिए हमने तार कर दिया, अब दोनों में हम सप्लाई देते हैं, यह देखिए इसमें सप्लाई लाइन आ गया, और TV में भी लाइन आ गया, लेकिन अब हम TV को, यह भी मोड में सेट है, हमने लगाया है HD code, तो अब HD में सेट करने के लिए, इसको, TV को HD में सेट करना होगा यह देखिए, TV की रिमोट में यह इनपुट है बटन, इस इनपुट बटन को हम दबाएंगे तो सेटिंग खुलेगा, यह देखिए, और यह है HD mode, तो हम HD mode यह बाइं और दाइं बटन से जाएंगे, यह खोले, अब हम यहाँ आगे, यहाँ आने के बाद हम OK बटन देखिए, तो यहाँ से यहाँ connect होना शुरू हो जाएगा, और connect होने के बाद, यह HD mode में चलना शुरू हो जाएगा, यह देखिए, यह HD figure भी दिखाने लगा, यही है TV में HD और AV code लगाने का बीधी, दोस्तों, किसी किसी में HD code दू जगर आता है, जैसे TV में यहाँ HD code है, एक एक और एक एभी है, तो किसी किसी TV में दो जगर आता है HD code, एक HD1 और HD2 ऐसा रहता है, तो जैसा जिसका setting होगे, वैसा रिमोट से फिर इसको set करने परेगा, HD1 में है, तो HD1 में रिमोट से set करना है, और HD2 है, तो HD2 रिमोट से set करेंगे, दोस्तों, वीडियो अगर अच दोस्तों, मेरा वीडियो देखने के लिए